कि पहले जो सिस्टम था उसमें पहले ये था कि एक्जाम को जो है मेरिट बेसिस में बच्चे जो मार्क्स पाएं हैं जो उनका ट्रेनिंग है उस हिसाब से वास्तों में इस तरह की वेकेंसी की जो है भरने का तरीका भी है ही सही है उसका सरकार ने क्या किया कि तक्निकी परिश्ट को जो है परिच्छा कराने की जिम्यदारी दे दी और उसने क्या किया कि मेरिट बेसिस न मान करके एक्जाम करने कराने की बात कही उस पे बच्चे कोट में गए तो उन्होंने कहा कि पहले ये नियम था अचानक बदल के ये कर नएक नहीं बदले जा सकती, और जो सिस्टम चला रहा है, उसी को follow करना चाहिए, तो कोड जब में जब सरकार गे तो सरकार की case को जो है, दो जजों के bench ने उसको सुना, और सुनने के बाद सरकार case case को उन्होंने खारिश कर दिया, मनें सरकार के against men उने decision दिया कि जो पहले से system आप बना है वही चलेगा दूसरा कोई नया system आप नहीं बना सकते हैं तो उसमें देखिए बीपिएसी ट्यारी टू की बात करें तो उसमें लेकिन एक तो सप्लिमेंटरी वाला हटाया गया जितनी सीटें थी उतनी भरी नहीं गई तीसरा बीच में जो हिंदी वाला मैटर आया गया ओभी एक्जाम होने के बाद ऐसे अभी जो डॉक्मेंट वरिफकेसन हो रहा है तो डेली जो दस वीस पचास सो पकड़े जा रहे हैं यह निगर हम बीपिएसी ट्यारी टू की बात करें तो आपको कम से कम इसमें जो है ना बीस पचीस खामिया दिख जाएं बेरी दो हैर सोला में 6 साल से 7 साल से लोग नौकरी कर रहे थे तो उनको शिर्फ और सिर्फ अठाया ही नहीं गया उनसे कहा गया कि सूध ब्यास से ही ता पैसा वापस करेंगे वेतन जो है वापस करेंगे तो यह कोई बहुत बड़ी चीज नहीं होती है हाँ कोड कोशिस कर कि जो लोग जोईन कर लिये हैं और जो है नेच्छरल जस्टिस के अगिंस कुछ न हो लेकिन कुछ के चक्कर में बहुतों का नुकसान यहां हो रहा है क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो जैनूनिली परिच्छा दिये थे इमानदारी से उन्होंने अच्छे मार्क्स पास गई अचानग जो है बढ़के सो के बीच में तो यह टबल का मेरिट का चेंज होना ये भी अपने एक परिस्टेशन उठाता है तो अगर आप बढ़के बहुत सारी खामियां हैं और अगर बच्छे इस पे प्रॉपर ढग से वकील के साथ जाके अपने अप्छिष्यो सर दो जगह जिस तरीका से डी सीजन देए बिहार में पटना हाई कोट के दुवारा एहने मौला डी सीजन दिया गया और बंगाल की जो आप बात करते हैं क्या इनके जो बच्चे के वकील होंगे ये दोनों को कोट कर सकते हैं बता सकते हैं क्या ये भी उनके लिए कड़ा में जाते हैं तो खुब सारी किताबें आप देखते हैं जी बिसिकली किताबें क्या होती हैं वो प्रिवियर्स जो होते हैं उनका डिसीजन होते हैं उसमें क्या-क्या लाउ पॉइंट कहा गया वो बता जाता है तो एक अच्छे वकील को उसे लेटेड बहुत सारी केसिज या अधार पे बहुत सार एक्जाम कैंसेल हो चुके हैं अब आप कहेंगे कि क्या सरकार नहीं जाएगी मुझे लगता है सरकार तो जाएगी निश्ची तुरूप से जाएगी सरकार कि अपनी पक्ष रखने के लिए लेकिन जिसमें एक्जाम हुआ था उसमें कोई और सरकार थी तो इन सब चीजों को लेके मुझे लगता है कि अगर बच्चे अपनी बातों को देढता के साथ रखें वकील लोग इन सारे के सारे लेटिस्स फैसलों को भी उसमें रखें तो मुझे लगता है कि बच्चेों की जो है विजय होगी सर इसमें दो प्रक्रिया नहीं हो सकता है क्या ये भी हो सकता है कहीं कोड के द्वारा बोला जाए कि जो ज्वाइनिंग किये है उसमें देखा जाए कि हिंदी में कौन पास है या कौन फेल है या फिर से जो टोटल सीट है उस पर रिजल्ट दे दिजिए बहुत सारा कंडिशन बन सकता है कौन से यसी चीज है जिससे अधिक से अधिक लोगों का फायदा हो तो उसके साफ से डिसिजन लेती है लेकिन मुझे लगता है कि बीपीएसी टीरी टू में बहुत सारे प्रस्ण चिन्न है और अगर इसको कोर्ट में ठीक से लडा जाए तो बच्चों के फेवर में कई तरह क रहा हैं जिनका मालेजे मार्स था क्वालिफाइंग कर गए थे जिनके पास कटफ भी था फिर भी उसमें पार्ट वान पार्ट टू पार्ट तरी कटफ दिया गया अलग अलग सब्जेक्ट का यह सर यह सब कटफ भी प्रश्ण माचक्ची नुक्त बिलकुल देखिए कुछ भी जो है ना बी पी एसी ट्यारी वन जैसे हम लों ने देखा था और ट्यारी टू भी देखा इसमें तो मतलब समझ लें कि एक ऐसा गेम था जिसमें कोई रूल ही नहीं था मतलब गेम की जब शुरुआत होई तब जितने रूल बदल सकते थे इधर कदो अधर कर दो उसमे पड़े हुए थे तो उसमें कहानी कुछ और चल रही तो इसलिए उसमें जो है आनन फानन में बहुत सारे डिसिजन लिये गए और उसमें जब भी कोई प्रसास्तिक डिसिजन लिया आता तो अपने आप नहीं होता है उसमें कहीं न कहीं जो है आपकी जो है पॉलिटिक्स सामिल होता है तो इससे मों डिसिजन उस तरह के लिए गए चुकि हमारे जो चेर्मेन साहब थे कुछ दिन रहे उसके बाद हड़ गए उनको रिटायर होना था तो उनके भी खुब सारा दवाव रहा होगा कि ये कर लो ये कर लो कर लो हो सकता है वो दवाव में काम किये हों ल रख लो ये रख लो वो रख लो तो इस ही इस पे हो सकता है कि कोटि डिसीजन दे कि जो कुछ इस इस बिसिस पर है उनको रखा जाये लेकिन मुझे लगता है को बå पर डंग से वेरिफाई किया जा क्योंकि मुझे लगता है डॉकुमेंट वेरिफिकेशन ने बहुत सारी कमिया रहे गई हैं जिसके उसे बहुत सारे फर्जी लोग भी जो है जाकर जोइन कर लिए अब हम लोग कभी भी फर्जी बच्चों का सपोर्ट नहीं करेंगे जो मेहन कि अंग…